नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Ashish Sabharwal, urologist, andrologist, robotic surgeon, New Delhi, India से आज आपको एक patient का experience बताऊंगा। इन patient की एज 33 इयर्स थी और इनको एक साल पहले priapism की प्रॉब्लम हुई थी। priapism में क्या होता है कि पेनिस के अंदर ब्लड तो आ जाता है लेकिन वो वापस नहीं जाता, तो प्रोलॉन्ग इरेक्शन हो जाती है। अगर ये इरेक्शन 10 घंटे से ज़्यादा रहे तो फिर पेनिस के अंदर डैमेज हो सकता है। तो इनको ये प्रॉब्लम हुई थी और उसकी वजह से इनको इरेक्शन में प्रॉब्लम हो गई थी। ये बिल्कुल सेक्स नहीं कर पा रहे थे, इरेक्शन नहीं हो रही थी। ये पंजाब से आए हैं और हमने इनकी तीन महीने पहले penile implant surgery करी है। अब इसके बाद तीन महीने के बाद का पूरा experience सुनते हैं कि पहले इनको क्या प्रॉब्लम थी, उसके बाद इम्प्लांट के बाद अभी कैसा फील हो रहा है। तो आइए हम इनसे मिलते हैं। हाँ जी, बताइए प्लीज़।
सर जी पहले मेरा क्या हुआ, हल्के Pain होता था इधर कमर में, फिर उसके बाद मैंने मेडिसिन लिया और मेरा रिएक्ट हुआ, तो रिएक्शन हुआ तो उसके बाद जब मैंने ऑपरेशन करवाया तो उसके बाद मैं जो सेक्स नहीं कर पा रहा था, क्योंकि ब्लड का फ्लो नहीं बन पा रहा था।
हम्म मतलब दवाई लेने से साइड इफ़ेक्ट हुआ था आपको?
जी सर।
उससे इरेक्शन हो गई थी, वो डाउन नहीं हो रही थी।
डाउन नहीं हुआ सर। फिर मैंने उसके
तो कि, कितने टाइम डाउन नहीं रहा था?
ये सर पंद्रह बीस दिन।
पंद्रह बीस दिन डाउन ही नहीं हुआ आपका?
जी सर।
अच्छा।
मेडिसिन लेते गया मैं और नहीं हुआ।
हाँ, तो आपने डॉक्टर को क्यों नहीं दिखाया उस टाइम?
डॉक्टर को दिखाया सर, उन्होंने मेडिसिन ही दी कि इस इस चीज़ से हो जाएगा सही।
अच्छा, उन्होंने डाउन नहीं किया। हाँ।
तो मैं इसी करके फिर मैंने ऋषिकेश आया उत्तराखंड, वहाँ मैंने ऑपरेशन करवाया, उससे डाउन हुआ।
हम्म। अच्छा, उसे डाउन करा।
फिर उसके बाद जो है सेक्स नहीं हो पाया।
हाँ। अच्छा।
उसके बाद मैं एक साल तक चक्कर काटते गए एम्स के ऋषिकेश में, तो वहाँ पे भी नहीं हो पाए।
हम्म।
फिर मैंने आपका वो नेट के थ्रू माध्यम से फिर आपसे मेरा संपर्क हुआ सर। तो आज मैं बहुत अच्छा हूँ, बहुत खुश हूँ।
हम्म हम्म हम्म।
जी सर।
तो आपने तीन महीने पहले इम्प्लांट सर्जरी कराई थी ना?
जी सर।
तो एक तो ये कि जो priapism वाले पेशेंट्स होते हैं उनमें क्या होता है, क्योंकि ब्लड अंदर रुकता है तो पूरा पेनिस में फाइब्रोसिस हो जाता है। मतलब पेनिस का जो कॉर्पोरा है वो पूरा डैमेज होकर उसके अंदर गांठें बन जाती हैं, जिसको अंदर जगह बना के डायलिटेशन करना बहुत डिफिकल्ट होता है। तो इसलिए हम लोग पूरी तरह से डायलिटेशन नहीं कर पाए थे और इनका बहुत ही मुश्किल से इम्प्लांट डाला। तो आपको इम्प्लांट सर्जरी के बाद अभी तीन महीने हो गए हैं, तो आपको Pain कितना दिन रहा था इम्प्लांट सर्जरी के बाद?
मेरे को सर Pain नहीं हुआ इम्प्लांट के बाद। उसी दिन उसी दिन हुआ था, तो अगले दिन से बिल्कुल सही हो गया था मैं, मेरे को दर्द महसूस ही नहीं हुआ।
Pain? हाँ। अच्छा, और यूरिन में कोई तकलीफ़?
नहीं सर, किसी चीज़ की कोई।
अच्छा, तो अभी जैसे अब आप ए, तीन महीने पहले आपने इम्प्लांट किया, सेक्स कब से स्टार्ट किया आपने?
एक महीने बाद सर।
एक महीने बाद कर लिया था।
जी सर।
तो सेक्स में कोई प्रॉब्लम?
नहीं सर, किसी चीज़ की कोई प्रॉब्लम नहीं
तो मतलब हार्डनेस अच्छी आ रही थी?
हुई। Yes sir.
और आपके पार्टनर को लगता तो नहीं कि ये कुछ अजीब सी चीज़ अंदर जा रही है?
नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है।
तो मतलब पूरा सेक्स जैसे Natural होता है वैसे ही होता है?
जी सर, Natural वैसे ही हो रहा सर, कोई दिक्कत नहीं। जैसे फीलिंग फर्स्ट में आती थी वैसे सेम वो फीलिंग है सर।
हाँ। अच्छा, सीमन डिस्चार्ज में कोई प्रॉब्लम?
नहीं सर, कुछ भी चीज़ की।
अच्छा, और जैसे आप कपड़ों के नीचे छुपाते हो तो लोगों को दिखता है कि इम्प्लांट है अंदर,
नहीं दिखता है सर, इतना पता नहीं लगता है।
तो कपड़ों के नीचे बेंड हो जाता है ना ये।
यस सर।
इनका हम लोगों ने इंडियन इम्प्लांट किया था और इंडियन इम्प्लांट के बाद ये अच्छी तरह सेक्स भी कर पा रहे हैं, फीलिंग भी नेचुरल आ रही है और कपड़ों के नीचे ये बेंड भी हो जाता है। अच्छा, एक और चीज़ बताइए कि सर्जरी के बाद आप हमारे पेशेंट्स को कोई एडवाइस देना चाहेंगे अपनी तरफ से?
एडवाइस ये देना चाहता हूँ सर मैं कि इधर उधर हॉस्पिटलों के चक्कर काटने के बावजूद मैं बहुत परेशान हो गया। आप सर के पास आए, एक ही दिन का मेरा टाइम लगा सिर्फ, और मैं खुश हूँ। जिसको भी ये करवाना है वो अदरवाइज न जाए कहीं, यहीं पे आए।
ठीक है, ठीक है, thank you.
Yes sir.
तो जब हम इनको पहली बार मिले थे तो मेरे को खुद भी डाउट हो रहा था क्योंकि पायरोनिज डिजीज की वजह से या priapism की वजह से कॉर्पोरल फाइब्रोसिस हो जाता है, तो हम लोग डायलेट कर भी पाएंगे कि नहीं। बट लकीली सब कुछ अच्छा हो गया है, इनका डायलिटेशन भी अच्छी हो गई, इम्प्लांट भी अच्छा डल गया। अब ये बिल्कुल ठीक से सेक्स कर पा रहे हैं और बिल्कुल ठीक हो गए हैं। आज ये तीन महीने बाद मेरे को दिखाने आए हैं और इम्प्लांट वेल प्लेस्ड है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों, अगर आपको भी penile implant surgery करानी है तो इसमें डरने की कोई बात नहीं है। अगर प्रॉब्लम ज़्यादा है तो इम्प्लांट ही से ठीक हो पाएंगे। और अगर आप मेरे को कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो मेरे को ईमेल कर सकते हैं या WhatsApp कर सकते हैं। मेरा ईमेल एड्रेस और WhatsApp नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है। धन्यवाद।
Thank you.